अस्सलाम वालेकुम। आज हम entry test की MCQs करेंगे और स्टार्ट ले रहे हैं चैप्टर नंबर वन से। इसी तरह हम हर चैप्टर की MCQs करेंगे entry test के पॉइंट ऑफ व्यू से और entry test की MCQs और उसका सोल्यूशन टॉपिक वाइज करेंगे। जो जो टॉपिक हैं उनको हम डिस्कस करते जाएंगे। तो फर्स्ट चैप्टर में चलते हैं, Physical quantities को हम डिस्कस करेंगे entry test के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो इसमें MCQs आती हैं उसको डिस्कस करेंगे। लेक्चर्स इसके मैंने अपलोड कर दिए हुए हैं फर्स्ट चैप्टर के, अगर आपने वो नहीं देखे तो इस इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं, physics by prof mateen, इसमें आप देख सकते हैं लेक्चर्स। तो entry test की MCQs में देखें, अगर पूछा जाए नंबर ऑफ बेस क्वांटिटीज़ कितनी है, और यहाँ पूछा जाए नंबर ऑफ डिराइव्ड क्वांटिटीज़ कितनी है, यहाँ पूछ लिया जाए क्लासिफिकेशन ऑफ Physical quantities क्या है, ठीक है, तो ये MCQs अगर आ जाए, ये बड़ा सिंपल सा MCQs बनता है entry test में, अगर आ जाए तो इसको कैसे आप बताएंगे, ये आप इंट्रोडक्शन करते हैं, इसी में ये सबका आंसर हो जाएगा। हमें पता है कि Physical quantities जो होती हैं, ये इनकी जो क्लासिफिकेशन होती है, नंबर एक इसमें हम पढ़ते हैं बेस क्वांटिटीज़ होती हैं, ठीक है। दूसरा हम पढ़ते हैं इसमें डिराइव्ड क्वांटिटी होती हैं जो डिराइव की जाती हैं, ठीक है। और तीसरा क्वांटिटी होती है सप्लीमेंट्री क्वांटिटी। सप्लीमेंट्री क्वांटिटी वो होती हैं जो ना ही बेस होती हैं ना ही डिराइव्ड होती हैं। अब ये जो बेस क्वांटिटी हैं ये सिर्फ और सिर्फ सेवन क्वांटिटीज़ हैं। These are only seven quantities. कौन कौन सी सेवन है वो आपने पढ़ी हुई है, mass, length, time, temperature, current, current को आई से लिखते हैं, अमाउंट, लाइट इंटेंसिटी इसका यूनिट कैंडेला सी डी इसका लिख लेते हैं, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस मोल और लाइट इंटेंसिटी लिख लेते हैं। लाइट वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन है मोल अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। ये सिर्फ और सेवन है। अगर ये MCQs आ जाए कितनी बेस क्वांटिटीज होती हैं, इधर ये मैंने लिखा भी है number of base quantities are only seven. अगर आ जाए the number of derived quantities तो वो वेरी लार्ज हैं, ये काउंट नहीं कर सकते, ये वेरी लार्ज हैं, इसको हम इन्फिनिट कह सकते हैं। Very large number of derived quantities होती हैं, ये भी आंसर हो गया। सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज आ जाएं कि सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज़ कितने होती हैं, अगर ये MCQs आ जाए तो ये सिर्फ और सिर्फ टू हैं। अब ये कौन सी टू हैं ये हमने पढ़ा हुआ है। नंबर एक इसमें होती है प्लेन एंगल, ये फर्स्ट है इसकी।
और सेकंड होती है सॉलिड एंगल। ये इसकी टू सप्लीमेंट्री quantities हैं। ये MCQs आज बड़ा सिंपल सा MCQs बनता है। और क्लासिफिकेशन कितनी होगी? थ्री होगी, base, derived and supplementary quantities हो गई। ठीक है, अब नेक्स्ट MCQs पे चलते हैं। ये इसमें से जो MCQs बनेंगे वो आप कर सकते हैं। अच्छा, ड्राइव का मैंने इधर लिखा, ड्राइव कौन कौन सी हैं? बेस के अलावा, सप्लीमेंट्री के अलावा सारी के सारी ड्राइव्ड quantities हैं। अब इसमें चंद लिख लेते हैं, force, work done, torque, momentum and so on, जितनी भी हैं वो सारी की सारी अब क्या आ जाएंगी, ड्राइव quantities में आ जाएंगी। अब नेक्स्ट MCQs करते हैं। यहाँ पे मैंने टॉपिक वाइज MCQs discuss करने हैं। तो नेक्स्ट जो MCQs यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूँ वो ये है कि मेरे पास ऑप्शन है फोर, आपने बताना है उन ऑप्शन में से कौन सी ऑप्शन सप्लीमेंट्री क्वांटिटी है। Which of the following is supplementary quantity. मैं इधर ऑप्शन लिखता हूँ, फर्स्ट ऑप्शन में इधर लिखता हूँ रेडियन, दूसरी ऑप्शन बी है स्टीरेडियन और थर्ड ऑप्शन है बोथ ए एंड बी और डी ऑप्शन में लिख लेते हैं नन ऑफ this. अब ये मैंने लिखी MCQs क्या है, which of the following is supplementary quantities. इनमें से सप्लीमेंट्री quantities कौन सी हैं, रेडियन है, स्टीरेडियन है, या दोनों हैं, या कोई भी नहीं है। तो इसकी स्टेटमेंट मैंने नहीं लिखी, वो मैं डिस्क्रिप्शन पे जाएं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक शेयर किया है, उस लिंक को ओपन करेंगे तो आपको इमेज मिल जाएंगी इनकी स्टेटमेंट की। ठीक है, साथ ये MCQs जितनी मैंने डिस्कस करनी है इधर वो इमेज की फॉर्म में भी होंगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो अब देखें रेडियन और स्टीरेडियन, आंसर इसका आएगा नन ऑफ this. क्यों? क्योंकि ये रेडियन और स्टीरेडियन ये यूनिट्स हैं। हिंट क्या है इसका, ये यूनिट है ना कि ये सप्लीमेंट्री quantities हैं। तो इस वजह से हम कहेंगे कि आंसर इधर क्या बनेगा, नन ऑफ this. क्योंकि बच्चे ज़्यादातर मिस्टेक कर देते हैं, वो कहते हैं उन्होंने बुक में जो लिखा हुआ है वो क्या लिखा हुआ है, प्लेन एंगल का यूनिट रेडियन होता है, सॉलिड एंगल का यूनिट स्टीरेडियन होता है, तो वो इन्हीं यूनिट को ही Physical quantity समझना शुरू कर देते हैं। तो रेडियन और स्टीरेडियन यूनिट है ना कि ये Physical quantities हैं, तो इनमें से कोई भी Physical quantity नहीं है। ठीक है, अब चलते हैं इससे अगली MCQs में। For complete rotation, for complete rotation the value of plane angle is, अगर कंप्लीट रोटेशन हो तो एंगल की वैल्यू क्या होगी?
मैं इधर पॉइंट बना लेता हूँ, कंप्लीट रोटेशन हो और इस कंप्लीट रोटेशन में एंगल की वैल्यू हमने बतानी है, ठीक है। स्टेटमेंट आपको मिल जाएंगी, डिस्क्रिप्शन के लिंक है वहाँ पे, मैंने अब लिंक ओपन करेंगे तो ये स्टेटमेंट और ये सारी MCQs अब मिल जाएंगी। तो मैं कंप्लीट स्टेटमेंट नहीं लिख रहा, I think आपको समझ आ रही है। फॉर कंप्लीट रोटेशन एंगल कितना होगा, what is the angle, angle हमने बताना है। तो ये एंगल का फॉर्मूला होता है एस ओवर आर, और कंप्लीट रोटेशन के लिए हमें पता है S is equal to two pi R होता है। अगर ये वैल्यू हम एस की इधर पुट कर दें तो यहाँ पे ये आ जाएगा theta is equal to two pi R divided by R, radius cancel हो जाएगा तो थीटा इक्वल आ जाएगा टू पाई रेडियन के। ये हमारे पास आंसर आ गया कि कंप्लीट रोटेशन के लिए एंगल रेडियन के इक्वल आता है, टू पाई रेडियन के इक्वल आता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए, चलें आ, इसके बाद यूनिट में चलेंगे, इसी तरह की MCQ यूनिट में भी आपको बताऊंगा कि कंप्लीट रोटेशन के लिए स्टीरेडियन एंगल कितना बनता है। चलिए मैं स्टीरेडियन के भी इधर कर लेते हैं। फॉर कंप्लीट रोटेशन, अगर कंप्लीट रोटेशन हो तो स्टीरेडियन एंगल कितना होगा, सॉलिड एंगल कितना होगा। तो सॉलिड एंगल के लिए अगर बात करें तो theta is equal to A over R होता है, और सॉलिड एंगल हमें पता है ये स्फीयर में होता है। और अगर ये बात करें ये सेंटर है स्फीयर का और ये रेडियस है और ये सरफेस एरिया बन रहा है, ठीक है। और सरफेस एरिया ये होता है पाई आर स्क्वायर होता है, किसी भी सरफेस का ये एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है। अब ये वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं, सॉरी इधर जो है ना आर आएगा, ए ओवर आर स्क्वायर होता है। अब एरिया की वैल्यू हमें पता है ये होती है फोर पाई आर स्क्वायर, ये आपको याद रखनी है। यहाँ पे पुट करें तो ये आ जाएगा theta is equal to four pi R square divided by R square. अब ये देखें आर स्क्वायर सेम है, रेडियस का स्क्वायर कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर पाई, यहाँ पे आ जाएगा स्टी रेडियन, ठीक है। तो ये स्टीरेडियन सॉलिड एंगल का यूनिट है और ऊपर रेडियन आया था वो प्लेन एंगल का यूनिट है। तो एक कंप्लीट रोटेशन हो स्फीयर में तो सॉलिड एंगल फोर पाई रेडियन होगा। और अगर सर्कल में आ जाए, ये जो हम प्लेन एंगल बात कर रहे हैं, ये जो प्लेन एंगल होता है ये सर्कल का होता है। अगर सर्कल की बात करें तो प्लेन एंगल बनता है और स्फीयर की अगर बात करें तो ये सॉलिड एंगल बनता है। सर्कल में एक कंप्लीट रोटेशन के लिए टोटल एंगल टू पाई रेडियन होगा और स्फीयर में एक कंप्लीट रोटेशन के लिए टोटल एंगल फोर पाई स्टीरेडियन होगा, ठीक है। ये दोनों मिलती जुलती MCQs हैं, ये हमने कर ली। अब नेक्स्ट देखते हैं बहुत कंसेप्चुअल MCQs है, ठीक है। अगर आपसे कहा जाए, मतलब है तो बड़ी सिंपल सी, सोचना है आपने थोड़ा सा। अगर आपसे कहा जाए कि हमारे पास बेस क्वांटिटी का टेबल है, मैं इधर इधर ये लिखी भी हुई हैं, मैंने ये सेवन बेस क्वांटिटी लिखी हुई हैं। मैस ये इधर से रिमूव कर लेते हैं, ये नेक्स्ट नेक्स्ट MCQs इधर से ही बना रहा हूँ। अगर हमारे पास ये सेवन क्वांटिटीज हैं, mass, length, time, temperature, current, light of intensity and mole, ये हमारे पास सेवन क्वांटिटीज़ हैं। अगर इनमें से मैं एक क्वांटिटीज निकाल दूं, इसको बीच में से निकाल दूं लेंथ को, तो क्या ये टेबल कंप्लीट होगा? तो आंसर बताना है। अगर हम ये सेवन बेस क्वांटिटीज़ में एक बेस क्वांटिटी से निकाल दें तो इज़ इट करेक्ट? तो आंसर ये है नो, क्योंकि ये बेस क्वांटिटीज़ हैं। बेस क्वांटिटी सिर्फ और सिर्फ सेवन है, इनके अलावा और कोई बेस क्वांटिटी नहीं है। इनमें से कोई एक भी निकाल देंगे तो टेबल कंप्लीट नहीं होगा। हम आगे जाएंगे, ड्राइव क्वांटिटीज़ जब निकालेंगे तो हम ड्राइव नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हमने देख लिया MCQs। एक और MCQs है, लास्ट MCQs आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। इसमें आपने बताना है why there is no SI base units of area. Area का बेस यूनिट्स क्यों क्यों नहीं होता? Why there is no SI base unit of area. SI base unit of area, SI base unit क्यों नहीं होता एरिया का, ये बताना है। इसका आंसर ये है कि एरिया चूंकि एक ड्राइव्ड क्वांटिटी है, तो ड्राइव्ड क्वांटिटी की अगर बात करें तो एरिया का फॉर्मूला होता है लेंथ इनटू विड्थ होता है, और अगर इनके यूनिट लिखें तो लेंथ का यूनिट मीटर, इधर विड्थ आ जाएगा, विड्थ का यूनिट भी मीटर, तो ये आ जाएगा मीटर स्क्वायर। तो एरिया का यहाँ पे जो यूनिट बन रहा है वो क्या आ रहा है, मीटर स्क्वायर आ रहा है। तो ये ड्राइव्ड क्वांटिटी है, इसलिए एरिया का बेस यूनिट नहीं है। MCQs आ जाए why there is no base unit of SI, why there is no base unit of area, तो हम क्या कहेंगे, because area is derived quantity. Derived quantity का यूनिट बेस कभी भी नहीं होता। ठीक हो गया, ये हमने सेवन MCQs कर ली इसकी। ठीक है, आज का टॉपिक हमने ये कंप्लीट कर लिया। ये बहुत सिंपल सा टॉपिक है, इसको पढ़ें। हमारी बुक में आप ये स्क्रीन पे देख रहे हैं कि कुछ क्वांटिटीज़ मैंने शो की हुई हैं। आपकी बुक में बहुत सारी जितने भी फार्मूले आपने पढ़े हुए हैं फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की बुक के, वो सारे के सारी जितनी भी क्वांटिटी हैं वो ड्राइव क्वांटिटी हैं, उनमें सिर्फ सेवन बेस क्वांटिटी हैं और सिर्फ टू सप्लीमेंट्री क्वांटिटी हैं, जो कि प्लेन क्वांटिटी है और और सॉलिड एंगल, प्लेन एंगल है और सॉलिड एंगल है, ठीक है। ये सारी की सारी क्वांटिटीज आपने पढ़ी हुई हैं। अब इससे अगला नेक्स्ट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट शुरू होने वाला है यूनिट्स का, और यूनिट्स के बाद फिर हम डायमेंशंस को भी देखेंगे, फिर हम एरर को देखेंगे। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत सिंपल था, आप बुक में सारी क्वांटिटीज़ तो पढ़ी हुई हैं। हम आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपने ये चैनल अभी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि आपको न्यू वीडियोस नोटिफिकेशन के साथ मिलती रहें। ओके, अल्लाह हाफिज़।